प्रायोगिक गणित। आज हम x प्लस ए गुणा x प्लस बी यह बीजीय गुणा सीखेंगे। माध्यम वही क्षेत्रफल। यह एक आयत है। इस आयत के एक कोने में से मैं x स्क्वायर क्षेत्रफल का एक वर्ग चिन्हित कर रहा हूं, तो इस वर्ग की एक भुजा हो गई x। अब यदि हम इस पूरे आयत को अन्य आयतों में बांटें, जैसे एक भाग यह था और दूसरा भाग यह एक आयत जिसकी लंबाई हमने ले ली a, चौड़ाई चित्र के अनुसार x। इस x वर्ग के नीचे एक और आयत लिया जिसकी एक भुजा b और दूसरी इस ऊपर वाले वर्ग के अनुसार x। शेष बचा भाग यह भी एक आयत बना है जिसकी लंबाई a और चौड़ाई b। अब यह जो पूरा एक आयत बना है इसकी एक भुजा की लंबाई हो गई x प्लस ए और दूसरी भुजा की लंबाई हो गई x प्लस बी। तो इस पूरे आयत का क्षेत्रफल हुआ x प्लस ए गुणा x प्लस बी। इसका मान इन चारों भागों के योगफल के बराबर होगा। इन चारों भागों का योगफल कितना होगा? तो मैंने इन चारों को एक बार अलग कर लिया। पहला भाग जो है यह एक वर्ग है जिसका क्षेत्रफल है एक्स स्क्वायर। दूसरा आयत जिसका क्षेत्रफल a गुणा x, लंबाई इंटू चौड़ाई अर्थात ए एक्स। तीसरा आयत लंबाई गुणा चौड़ाई, उसका क्षेत्रफल हुआ बी एक्स। और चौथा जो आयत था स्पष्ट रूप से दिख रहा है, इसकी लंबाई ए और चौड़ाई बी, तो यह इसका भी क्षेत्रफल हो गया ए बी। तो पूरे आयत का क्षेत्रफल जो था x प्लस ए गुणा x प्लस बी, वह किसके बराबर हुआ? तो इन चारों भागों के क्षेत्रफल के योगफल के बराबर, अर्थात x प्लस ए गुणा x प्लस बी बराबर x square plus a x plus b x plus a b.